माँ दुर्गा से संबंधित सोलह स्वप्न, कौन सा शुभ और कौन सा अशुभ। नमस्ते दोस्तों, मैं अनुराधा त्रिपाठी आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल में, जिसका नाम है ANSH GYAN। दोस्तों, आज हम बात करेंगे माता से संबंधित सपनों के बारे में। दोस्तों, जब एक भक्त पूरी भक्ति और श्रद्धा से nauratri में माता की आराधना करता है तो माता उससे प्रसन्न होती हैं और सपनों के माध्यम से उसे संकेत देती हैं। माँ सपने के माध्यम से हमें बताती हैं कि वो हम पर किस तरह की मेहर करने वाली हैं। आज के वीडियो में हम nauratri में माता से संबंधित सपनों के बारे में बताएंगे। दोस्तों, यदि आप सपने में माता दुर्गा को देखते हैं या उनसे संबंधित कोई वस्तु देखते हैं तो उसे ध्यान से समझने का प्रयत्न करें और उनके अनुरूप कार्य करें। दोस्तों, माता को स्वप्न में देखना शुभ और अशुभ दोनों हो सकता है। बहुत से सपने शुभ होते हैं और बहुत से सपने अशुभ होते हैं। सपनों का शुभ या अशुभ होना इस बात पर निर्भर करता है कि आपने किस तरह का सपना देखा है। तो आज के वीडियो में हम आपको माता से संबंधित उन्हीं सपनों के बारे में बताएंगे, परंतु आगे बढ़ने से पहले मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे माता से संबंधित शुभ सपनों के बारे में। पहला सपना है सपने में माता रानी की मूर्ति देखना। इस सपने को बहुत ही सुखद माना जाता है। आपके जीवन में जो भी परेशानियां चल रही थी, समझ लीजिए वह परेशानियां अब समाप्त होने वाली हैं। आपको मानसिक रूप से संतोष की प्राप्ति होगी। आपके जीवन में सुख समृद्धि की वृद्धि होने वाली है। आपको व्यापार या फिर कार्य क्षेत्र में वृद्धि देखने को मिलेगा और आपकी तरक्की होगी और साथ ही साथ आपको भविष्य में आर्थिक लाभ भी हो सकता है। दूसरा है सपने में मां दुर्गा का आशीर्वाद मिलना। दोस्तों, यदि सपने में आपको माता से आशीर्वाद मिल रहा है तो समझ जाइए कि यह समय आपके लिए बहुत ही अच्छा है। इस समय आप जो भी कार्य करेंगे माता के आशीर्वाद से उस कार्य में आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। आपको वित्तीय लाभ मिलेगा, आपका वर्चस्व बढ़ेगा और साथ ही साथ आपको प्रसिद्धि मिलेगी, आपकी समस्याएं दूर होंगी और आपका आत्मविश्वास भी बढ़ेगा। तीसरा सपना है सपने में मां दुर्गा का मंदिर देखना। दोस्तों, यदि सपने में माता का मंदिर देखते हैं और साथ ही खुद को पूजा करते हुए या प्रार्थना करते हुए देखते हैं तो आपको बता दूं कि ये बहुत ही शुभ स्वप्न माना जाता है। यदि आपकी कोई मनोकामना है तो समझ जाइए कि वह जल्द ही पूर्ण होने वाली है। आपको आपके कार्य क्षेत्र में सफलता देखने को मिल सकती है और साथ ही आपकी परेशानियों का भी अंत शीघ्र होने वाला है। चौथा है सपने में खुद को माता की आरती करते देखना। दोस्तों, यह सपना बहुत ही अच्छा माना जाता है। आपके जीवन में कितनी भी परेशानियां क्यों ना आ जाएं, यदि आप हिम्मत से काम लेंगे तो आप अपनी परेशानियों का हल स्वयं ही ढूंढ लेंगे। यह सपना नए आशा की किरण की ओर संकेत करता है। यह स्वप्न इस बात की ओर संकेत करता है कि यह समय आपकी गलतियां सुधारने का है। यदि आप अपने जीवन में कुछ बदलाव करना चाहते हैं या फिर कुछ बड़ा करना चाहते हैं तो यह स्वप्न आपके लिए एक संकेत है कि इस बदलाव के लिए यह सबसे उचित समय है।
आप अंत में देखेंगे कि जीत आपकी ही होगी, चाहे आप किसी भी क्षेत्र में काम क्यों ना करते हो, व्यापार, नौकरी, विवाह, आर्थिक स्थिति से संबंधित परेशानियों का निदान होगा। पांचवा है सपने में माँ दुर्गा को लड़ते हुए देखना। दोस्तों, यह सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि आपकी सारी परेशानियों का अंत होने वाला है। बस आपको हिम्मत बनाए रखनी है, अपनी हिम्मत को टूटने मत दीजिए। आपको संघर्ष के साथ लड़ते हुए अपनी विपरीत परिस्थितियों से हार नहीं माननी है, उनको दूर करने की कोशिश करना है और अंत में आप देखेंगे कि सफलता आपकी निश्चित है। छठा है सपने में माँ दुर्गा की मूर्ति बनाना। दोस्तों, यह एक अच्छा सपना है। अगर आप कुछ रचनात्मक करते हैं तो आपको उस काम में फ़ायदा होगा। यह समय जीवन को एक नई दिशा देने के लिए उचित है। आपके भविष्य में अच्छा समय आने वाला है। यदि आप कोई कार्य करते हैं तो आपको उस कार्य में प्रगति देखने को मिलेगी, या फिर यदि आप कोई व्यवसाय करते हैं तो आप धीरे-धीरे इसमें लाभ और प्रगति देखेंगे। सातवां है सपने में माँ दुर्गा को शेर की सवारी करते हुए देखना। दोस्तों, यह सपना इस बात की ओर इशारा करता है कि आप जो कार्य कर रहे हैं उसे सोच समझकर बेहतर ढंग से करने की कोशिश कीजिए, तभी आपको अच्छा लाभ मिलेगा और जल्द ही आपका समय बदलने वाला है। निकट भविष्य में आपको सब कुछ बेहतर होता हुआ दिखेगा। आपकी परेशानियों का जल्द ही अंत होगा और आपके आत्मबल में वृद्धि होगी। आठवां है बीमार व्यक्ति सपने में माँ दुर्गा को देखे। यह सपना इस बात का संकेत करता है कि आपकी बीमारी जल्द ही ठीक हो जाएगी या फिर आपको कोई समस्या है तो वह भी धीरे-धीरे खत्म हो जाएगा। नवा है माता को मुस्कुराते हुए देखना। यह एक शुभ सपना है जिसका आशय है कि आपके परेशानियों का निदान होगा। आप जीवन के हर क्षेत्र में प्रगति देखेंगे, पारिवारिक कलह दूर होगी, रिश्तों में मधुरता आएगी, आपको आपके संतान से सुख मिलेगा या जिन लोगों की संतानें नहीं हैं उन्हें जल्द ही संतान की प्राप्ति हो सकती है। आपके घर से दुख दरिद्रता जाने वाली है और आपके घर में सुख का आगमन होने वाला है। दसवां है सपने में माँ दुर्गा को लाल वस्त्र में देखना। दोस्तों, यह सपना बहुत ही शुभ है। आपको व्यापार, रोजगार या किसी अन्य क्षेत्र में उन्नति और तरक्की देखने को मिल सकती है। आपकी परेशानियों का अंत होगा, पारिवारिक कलह दूर होंगे, निजी संबंधों में मधुरता आएगी, जिनकी शादी नहीं हुई है उनकी शादी हो सकती है, संतान सुख की प्राप्ति होगी या नए संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, ये तो हुए माता से संबंधित शुभ स्वप्न। पर कभी-कभी हमारी गलतियों की वजह से जब माता हमसे रुष्ट होती हैं तो उस वक्त हमें कुछ ऐसे सपने आते हैं जो अशुभ सपनों की श्रेणी में आते हैं। तो आइए जानते हैं माता से संबंधित कुछ अशुभ स्वप्नों के बारे में। पहला है सपने में माँ दुर्गा को रोते हुए या दुखी देखना। दोस्तों, यह सपना अशुभ होता है जिसका अर्थ होता है कि आपकी परेशानियां बढ़ने वाली हैं, आपको आपके कार्य क्षेत्र में हानि होगी, कर्जा बढ़ेगा, पारिवारिक कलह बढ़ेगा, आपके साथ विश्वासघात हो सकता है, अभी आपका समय खराब चल रहा है। दूसरा है सपने में माँ दुर्गा की मूर्ति टूटना।
दोस्तों, इस सपने का अर्थ है कि आपको किसी से विश्वासघात मिल सकता है और आपको व्यापार में हानि का सामना करना पड़ सकता है। तीसरा सपना है माँ दुर्गा को सफ़ेद या काले कपड़े में देखना। दोस्तों, यह भी एक अशुभ स्वप्न है। इसका अर्थ है कि आपकी समस्याएं बढ़ने वाली हैं, आपके साथ कोई अशुभ घटना हो सकती है, आपका बुरा समय शुरू होने वाला है, आपके कार्य क्षेत्र में रुकावट आएगी और इससे आर्थिक समस्या का सामना भी करना पड़ सकता है। चौथा है सपने में माँ दुर्गा की मूर्ति में आग लगना। दोस्तों, इस सपने का अर्थ है कि आपकी खुशियों पर किसी की नज़र लग जाएगी, पारिवारिक कलह बढ़ेगा और कार्यक्षेत्र तथा व्यापार में आपको नुकसान हो सकता है। पांचवा है सपने में माँ काली को रौद्र रूप में देखना। दोस्तों, यह एक अशुभ स्वप्न है। इसका अर्थ है कि आपको अपने नकारात्मक मनोवृत्तियों को त्याग देना चाहिए, नहीं तो जीवन में बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है या बहुत परेशानियां आपके जीवन में आ सकती हैं। आपको अपने जीवन की समस्याओं को एक एक करके जल्द ही दूर कर लेना चाहिए, नहीं तो जीवन में हर जगह आपको बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है, जिससे आपकी परेशानियां बहुत अधिक बढ़ जाएंगी। दोस्तों, आपको यदि माता से संबंधित अशुभ सपने आते हैं तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। माता बहुत ही दयालु हैं। माँ अपने सभी भक्तों से बहुत प्यार करती हैं। माता की कृपा सब पर होती है। माता को याद करके यदि काम किया जाए तो सारी परेशानियों का अंत जल्द ही हो जाता है, सब कार्य ठीक हो जाते हैं। आप सभी पर माता की कृपा बनी रहे। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो मेरे वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आगे की वीडियोज़ को देखने के लिए बेल आइकन को दबाएं। नमस्ते।